सो, आ गया आ गया आ गया। फाइनली CUET का 2024 डेट शीट आ चुका है बच्चों। इस डेट शीट में हमें क्लियरली बताया गया है कौन से एग्जाम्स ऑनलाइन होने वाले हैं, कौन से एग्जाम्स ऑफलाइन होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि CUET 2024 date sheet कहाँ पे हमें मिल सकती है, ठीक है। सबसे पहले हमें बच्चों अपने गूगल पे जाना है, ठीक है, और हमें सर्च करना है CUET date sheet 2024। जब आप यहाँ सर्च मारोगे बच्चों तो सबसे पहला वाला आपको लिंक देखना है जो कि एनटीए द्वारा, नेशनल टेस्ट एजेंसी द्वारा, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है बच्चों। तो आप बेसिकली एक पीडीएफ पे आ जाओगे और इस पीडीएफ में आपको तीन पेजेस देखने को मिलेंगे, first page, second page and third page, ठीक है। फर्स्ट पेज में बच्चों बेसिकली हमें बताया गया है कौन से सब्जेक्ट्स के आ, कितने मिनट के एग्जामिनेशन होंगे, किस सब्जेक्ट के आपको 45 मिनट्स के एग्जामिनेशन आपको देना पड़ेगा और कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनके आपको 60 मिनट्स मिलेंगे एग्जामिनेशन देने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले पहले पेज की बात कर लेते हैं बच्चों। अगर हम पहले पेज की बात कर ले बच्चों तो यहाँ पे हमें क्लियरली बताया गया है, यहाँ पे हमें क्लियरली बताया गया है कि बच्चों accounts, economics, physics, computer, computer science and information practice, chemistry, mathematics and applied mathematics, ये सारे जितने सब्जेक्ट्स हैं इनके लिए इनके लिए हमें टोटल 60 मिनट्स मिलेंगे एग्जाम के लिए, ठीक है। इनको छोड़ के बच्चों, इनको छोड़ के बाकी सारे एग्जामिनेशंस के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ 45 मिनट्स मिलेंगे, ठीक है। फर्स्ट इंफॉर्मेशन तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बच्चों कि हमारे इस आ, जो फर्स्ट सेकंड पेज में हमें जो डेटा अवेलेबल हुआ है, सेकंड पेज में हमें जो डेटा अवेलेबल हुआ है, बस एक मिनट बच्चों मैं क्लिक क्लिक आउट कर देता हूँ। सेकंड पेज पे हमें जो डेटा अवेलेबल हुआ है, सेकंड पेज पे यहाँ पे हमें बता उन एग्जामिनेशंस की डेट शीट और टाइम दी गई है बच्चों जो कि ऑफलाइन होने वाले हैं, जिनका आपको जाके सेंटर्स पे पेपर देना होगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ बहुत ध्यान रखिएगा बच्चों कि फिफ्टीन फिफ्टींथ मई 2024 को आपका chemistry, बायो, इंग्लिश और जनरल टेस्ट एक साथ होने वाला है बच्चों। यहाँ पे शिफ्ट आपको दे दी गई है पहले से ही। देन आपको 16 मई 2024 को आपको इकोनॉमिक्स, हिंदी और physics एंड then maths है। देन हमारा 17 मई को हमारा geography, physical education, business studies and accounts, and then 18 को है बच्चों हमारा हिस्ट्री, पॉलिटिक्स एंड साइंस। तो ये वो सारे सब्जेक्ट्स है बच्चों जिसका बेसिकली आपको ऑफलाइन एग्जाम जाके देना पड़ेगा। अब बात करें इस थर्ड पेज की बच्चों, तो ये वो एग्जाम्स है जिनका ऑनलाइन होगा, ओके, जिनका ऑनलाइन होगा, जिनकी एग्जामिनेशंस ऑनलाइन कंडक्ट कराए जाएंगे। इसमें वो सारे सब्जेक्ट्स हैं जिनके लिए कम एप्लीकेशंस अप्लाई हुई थी, ठीक है। जो बच्चों का देखिए जो मेन सब्जेक्ट्स है, क्योंकि उनकी ज़्यादा एप्लीकेशंस अप्लाई हुई थी इसलिए सी यू ई टी उनका ऑफलाइन एग्जामिनेशंस करा रहा है ताकि वो इक्वली सारे बच्चों को अपॉर्चुनिटी दे पाए। और रही बात वो सब्जेक्ट्स की जो कोर नहीं है, जिनके लिए कम एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हुई है, तो सी यू ई टी उनका टेस्ट कंडक्ट करा रहा है ऑनलाइन, ठीक है। अब बात कर ले कि एग्जामिनेशंस की, तो बच्चों ओ एम आर शीट पे आपकी एग्जामिनेशंस होंगी, ठीक है। So be prepare to give examinations on O M R. अब दूसरी बात ये कर ले बच्चों कि आप कैसे प्रिपेयर करें सी यू ई टी। तो बच्चों हमारे इस चैनल पे हम पूरा कंप्लीट सी यू ई टी पढ़ाते हैं। आप अभी भी अगर हमारे साथ बने रह सकते हैं तो हम आपकी सी यू ई टी को निकालने में हेल्प कर सकते हैं। और बी श्योर बच्चों कि इस बार सी यू ई टी एकदम आप लोग ना छोड़े, because ये C U E T very very special है, because क्योंकि ऐसे कभी डेट शीट हमें पहले से प्रोवाइड होती नहीं और यहाँ पे हमारा टाइम जो पहले से हुए वो रिड्यूस हो चुका है। जो सी यू टी ने पहले जो टाइम शीट दी थी ये 15 मई एंड 24 मई, इससे पहले जो सी यू टी ने डेट शीट दी थी 15 मई टू 30, सो उसको रिड्यूस किया है सी यू टी ने सिर्फ और सिर्फ पहली बार 2024 में, ठीक है। तो ये थी बच्चों हमारी पीडीएफ एंड डेट शीट।